हेलो फ्रेंड्स, माइक्रोबायोलॉजी के एक और टॉपिक के साथ आपके समक्ष उपस्थित हैं और ये है Micoplasma. Micoplasma की स्टडी हम यहाँ पर जिन पॉइंट्स में करने वाले हैं उनमें ब्रीफ हिस्ट्री देखेंगे, इसके बाद इसका habitat, then characteristics, cell structure और फाइनली इसमें रिप्रोडक्शन किस प्रकार होता है। इन पाँच पॉइंट्स में हम Micoplasma को ब्रीफली डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री में हम बहुत ज़्यादा नहीं जाएँगे, जो मेन मेन कुछ बातें उनके बारे में ही बात करेंगे। इसमें स्टार्टिंग में ये बताया गया है कि जो Micoplasma है वो स्मॉलेस्ट इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंटली रेप्लिकेटिंग प्रोकैरियोट्स होते हैं, सबसे छोटे, अर्थात बैक्टीरिया से भी छोटे अगर कोई लिविंग बींग्स हैं तो वो Micoplasma होते हैं और इंडिपेंडेंटली रेप्लिकेटिंग प्रोकैरियोट्स होते हैं, अर्थात प्रोकैरियोट्स तो हैं लेकिन इनमें, अ, रेप्लिकेशन पाया जाता है। दूसरे पॉइंट में आप इसकी खोज के बारे में देख रहे हैं। These organism were first discovered by Pasteur in eighteen century when he studied the causative agent of the bovine pleuropneumonia. अर्थात ये आप, अ, देख पा रहे हैं कि इसकी सबसे पहले खोज करने वाले थे, इसको सबसे पहले देखने वाले थे वो पास-, पास्चर थे। पास्चर एक स्पेशली डिजीज पर, अ, रिसर्च कर रहे थे जो बोवाइन, अ, प्लूरोनिमोनिया था। तो उस डिजीज पर स्टडी के दौरान उसने ये Micoplasma को देखा था, छोटी-छोटी जीवाणुओं से भी छोटी संरचनाओं को ऑब्जर्व किया था और इसीलिए ये कहा जाता है कि, अ, Micoplasma को सबसे पहले डिस्कवर करने वाले थे Pasteur. The generic name of Mycoplasma was given by Nowak. जो जेनरिक नेम है Micoplasma का वो नोवाक के द्वारा दिया गया है। तो ये किसने इसको खोजा और किसने नाम दिया, दो पॉइंट्स यहाँ आप इसके ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे इसके हैबिट और हैबिटेट की Micoplasma कहाँ कहाँ किन किन आवासों में पाया जाता है। तो Mycoplasma are parasitic as well as saprophytic, दोनों प्रकार का ऑर्गेनिज्म है ये, अ, परजीवी भी है और मृतोपजीवी भी है। पैरासाइटिक रूप से भी पाया जाता है दूसरे, अ, जितने भी एनिमल्स प्लांट्स वगैरह हैं उनके ऊपर, मनुष्य पर भी, और साथ में सेप्रोफाइटिक मृतोपजीवी के रूप में भी पाया जाता है। इसकी प्रेजेंस आप कितनी ही जगह ऑब्जर्व कर सकते हैं, जैसे sewage, plants, animals, insects, humus, hot water springs and other high temperature environment. यानी हाई टेम्परेचर एनवायरनमेंट में भी Micoplasma को देखा जा सकता है, उस कंडीशंस में भी ये अपने आप को सर्वाइव रख पाता है। तो कई प्रकार के ऐसे हैबिटेट्स हैं जहां पर Micoplasma को ऑब्जर्व किया जा सकता है। विशेष तौर पर जो डिजीज प्लांट होते हैं उनके फ्लोएम टिश्यू में यह पाया जाता है। अगर आपको Micoplasma लेना है इस स्टडी के लिए तो जो रोगकारी पादप होते हैं जिन, जिनमें ये रोग फैलाता है उनके फ्लोएम टिश्यू में आप इसको देख सकते हैं। तो ये बेसिकली रोगकारी पादपों के डिजीज प्लांट्स के फ्लोएम टिश्यू में पाया जाता है। अगर बात करें मनुष्य की, तो मनुष्य में सेरोलॉजिकली और बायोलॉजिकली लगभग 11 यानी 11 Micoplasma स्टेन्स पाई जाती हैं। तो मनुष्य में भी कई प्रकार के माइको Micoplasma पाए जाते हैं और उसमें डिफरेंट डिजीज भी प्रोड्यूस करते हैं, कई सारे रोग भी मनुष्य में फैलाते हैं। मनुष्य में कौन-कौन से जो प्रमुख स्पीसीज हैं Micoplasma की, वो यहाँ पर आपको नाम दिख रहे हैं स्क्रीन पर। Mycoplasma orale, Mycoplasma salivarium are found almost in every healthy adult. स्पष्ट आप देख पा रहे हैं कि प्रत्येक स्वस्थ व्यक्ति में, हेल्दी एडल्ट में ये दो जातियां कॉमनली पाई जाती हैं। Mycoplasma hominis is present in a large portion in sexually active adults. तो सेक्सुअली एक्टिव एडल्ट्स में जो Micoplasma की स्पीसीज आप देख पाएंगे वो है Micoplasma होमिनिस। इसके अलावा डिजीजेस, कई प्रकार के ऐसे रोग हैं जो Micoplasma के द्वारा फैलाए जाते हैं, जिनमें बता रखा है प्राइमरी एटिपिकल निमोनिया, जिसको पीएपी कहा गया है, in the mouth, pharynx and genito urinary tract and tonsillitis in humans are caused by mycoplasma. तो दो यहाँ पर आ, इसने डिजीज के बारे में बताया है। एक है पीएपी जिसे प्राइमरी एटिपिकल निमोनिया, ये मुख्य रूप से माउथ, फेरिंग्स और जेनाइटो यूरिनरी ट्रैक्ट में होता है, और टॉन्सिलाइटिस ये भी मनुष्य में इसके द्वारा कॉज किया जाता है। तो Micoplasma के द्वारा मनुष्यों में भी कई प्रकार के डिजीज प्रोड्यूस किए जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं इसके कॉमन करैक्टरिस्टिक्स की, कि कौन-कौन सी ऐसी विशेषताएं जो Micoplasma को स्पेसिफाई करती हैं, दूसरे जीवों से इसे अलग करती हैं। जो कॉमन बातें हैं वो आप एक एक करके एक एक पॉइंट में आप यहाँ पर देख पाएंगे। बता रखा है कि ये unicellular, smallest, non motile and prokaryotic organism होते हैं, अर्थात इनमें फ्लैजिला नहीं पाई जाती, जिससे ये नॉन मोटाइल होते हैं। यूनिसेलुलर तो हैं ही और सबसे छोटे भी होते हैं, और इनकी जो कॉलोनी होती है वो फ्राइड एग शेप में नजर आती है। जैसे फ्राइड एग की स्ट्रक्चर बन जाती है वैसे ही इनकी कॉलोनी की शेप होती है, जो आप डायग्राम में देख पा रहे हैं। दूसरा, they are pleomorphic, बहुरूपी होते हैं, अर्थात इनकी कोई एक निश्चित संरचना ना होकर ये इनका आकार जो होता है वो बदलता रहता है। जैसे ही एक कल्चर मीडिया से दूसरे कल्चर मीडिया पर ले जाते हैं इनके आकार में परिवर्तन हो सकता है। इनकी आकृति अलग-अलग प्रकार की हो सकती है, आकार तो चेंज हो ही जाता है, आकृति भी इसकी अलग-अलग प्रकार की हो सकती है, जैसे rod like, ring like, globoid, filamentous etcetera. इस प्रकार से अलग-अलग आकृति में Micoplasma पाया जाता है। जब ये फिलामेंटस होता है तो इसका डायमीटर लगभग 100 टू 300 nm और लेंथ जो होती है वो 3 टू 150 nm पाई जाती है। कुछ Micoplasma गोलाकार आकृति के भी होते हैं, स्फेरिकल शेप में भी पाए जाते हैं और जो गोलाकार आकृति में पाए जाते हैं उनका जो डायमीटर होता है वो वेरी करता है 300 से 800 nm तक। इसके अलावा ये अल्ट्रा फिल्ट्रेबल होते हैं, अर्थात they can pass through bacterial proof filters. ये ऐसे फिल्टर से भी छन सकते हैं जो बैक्टीरियल प्रूफ होते हैं। इसका सीधा सा मतलब ये है कि इनकी जो आकृति है वो, इनका जो आकार है वो बैक्टीरिया से भी छोटा होता है, इसलिए ये बैक्टीरियल फिल्टर से पास हो जाते हैं, छन जाते हैं। एक विशेष बात जो है, इनमें सेल वॉल नहीं पाई जाती। Micoplasma के ऊपर सेल वॉल नहीं पाई जाती। इसका मतलब इनका जो आउटर मोस्ट लेयर होती है वो सेल मेम्ब्रेन होती है। तो जब सेल वॉल नहीं पाई जाती तो उसके नीचे मैं बता रहा हूं कि इसके जो पूरा इनर पार्ट होता है वो कवर होता है ट्रिपल लेयर्ड लाइपोप्रोटीनियस मेम्ब्रेन से, जिसे यूनिट मेम्ब्रेन कहा जाता है। तो प्लाज्मा झिल्ली पाई जाती है जो ट्राइलेयर्ड होती है और उसकी मोटाई लगभग टेन टेन एन एम तक होती है। इसके अलावा within the cytoplasm ribosome are found scattered in the peripheral zone. Cytoplasm में उसमें परिधि की ओर पेरिफेरल जोन में राइबोसोम्स बिखरे हुए पाए जाते हैं और राइबोसोम्स का जो डायमीटर होता है वो 14 nm होता है। इसके अलावा राइबोसोम्स का जो टाइप है वो 70S type होता है जो कि प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है। तो आपको बताया ही था कि प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है तो इसमें जो राइबोसोम मिलते हैं वो 70S type होते हैं। Within the cytoplasm fine fibrillar DNA is present. इसमें साइटोप्लाज्म के भीतर डीएनए तंतु पाए जाते हैं जो कि डबल स्ट्रैंडेड हेलिकल स्वरूप में पाया जाता है। डबल स्ट्रैंडेड होता है और हेलिकल स्ट्रक्चर उसकी पाई जाती है। और mycoplasma generally grow more slowly than bacteria. इनकी जो वृद्धि होती है वो बैक्टीरिया की तुलना में धीमी होती है। इसके अलावा they require sterols for their nutrition. इनको पोषण के लिए स्टेरॉल्स की आवश्यकता होती है। इसके अलावा they are usually resistant to antibiotics like penicillin, cephalo cephaloridine, vancomycin etcetera. कई प्रकार की ऐसी एंटीबायोटिक्स होती हैं जिनका इनके ऊपर कोई असर नहीं होता, ये रेजिस्टेंट होते हैं उनके लिए। क्यों होते हैं? क्योंकि इनके ऊपर सेल वॉल नहीं पाई जाती। आमतौर पर ये जो एंटीबायोटिक्स होते हैं वो प्लांट में सेल वॉल पर रिएक्ट करते हैं, सेल वॉल पर इनका असर होता है। क्योंकि इसमें सेल वॉल नहीं पाई जाती, इसीलिए जो Micoplasma होते हैं वो एंटीबायोटिक्स के प्रति रेजिस्टेंट होते हैं, लेकिन टेट्रासाइक्लिन के प्रति ये सेंसिटिव होते हैं। टेट्रासाइक्लिन जो होता है उसके प्रति ये सेंसिटिव भी होते हैं। आमतौर पर अगर Micoplasma को 40 से 55 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर 15 मिनट के लिए एक्सपोज किया जाए तो ये डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं। इसके साथ साथ Micoplasma जो होते हैं उनमें स्पोर्स प्रोड्यूस नहीं होते, इनमें स्पोर्स नहीं बनते, इसका मतलब इनमें अलैंगिक या लैंगिक जनन नहीं पाया जाता। Like other prokaryotes they usually divide by binary fission, अर्थात जनन का जो इनमें एक कॉमन तरीका होता है वो है बाइनरी फिजन, द्विविभाजन। ये हुआ इसके कुछ विशेष लक्षण। अब इसकी बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सेल की। स्ट्रक्चर ऑफ सेल में ऐसी विशेष बातें कोई खास नहीं आएंगी क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक्स में हम लगभग सारी बातें इसकी पढ़ चुके हैं। तो पहले पॉइंट में आपको बता रखा है कि जो इसकी सेल का साइज है वो वेरी करता है 300 से 800 एनएम डायमीटर के अंतर्गत, अर्थात इसका जो डायमीटर हो सकता है सेल्स का वो 300 से 800 एनएम का होता है। इसके अलावा सेल के ऊपर सेल वॉल नहीं पाई जाती, Micoplasma के ऊपर सेल वॉल एब्सेंट होती है। Cells are surrounded by a lipid layer lipoproteinaceous unit membrane. अभी मैंने आपको बताया था कि जो कोशिका होती है वो त्रिस्तरीय कोशिका झिल्ली से घिरी होती है जो कि 10 एनएम मोटी होती है और ये वैसे ही यूनिट मेम्ब्रेन होती है जैसी अन्य यूनिट मेम्ब्रेन होती हैं। इसके अलावा इसमें आरएनए और डीएनए पाए जाते हैं। साइटोप्लाज्म जो होता है उसमें आरएनए तथा डीएनए दोनों में पाए जाते हैं। यहाँ पर राइबोसोम्स जो होते हैं वो 14 एनएम डायमीटर के होते हैं। डायमीटर्स का, राइबोसोम्स का डायमीटर होता है वो 14 एनएम होता है और टाइप होता है वो 70 एस टाइप होता है। कोई नई बात नहीं है, ये सारी बातें कैरेक्टरिस्टिक्स में हम आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। डीएनए डबल स्टैंडर्ड हेलिक्स में पाया जाता है, ये भी पिछले पॉइंट्स में आप देख चुके हैं। यहाँ पर बैक्टीरिया के और इसके डीएनए में आप फर्क कर सकते हैं और वो कर सकते हैं गुआनिन और साइटोसिन कंटेंट के आधार पर। अर्थात ये जो Micoplasma होता है इसके डीएनए में गुआनिन और साइटोसिन कंटेंट बैक्टीरिया की तुलना में कम पाए जाते हैं। तो उस इस प्रकार से बैक्टीरियल डीएनए और Micoplasma के डीएनए में आप अंतर कर सकते हैं। DNA is up to 4% and RNA is about 8%। Mycoplasma में क्योंकि दोनों पाए जाते हैं डीएनए और आरएनए, और उनकी मात्रा भी आप देख रहे हैं डीएनए लगभग 4% और आरएनए लगभग 8% पाया जाता है, लेकिन ये जो मात्रा है वो नॉर्मल पाई जाने वाली मात्रा की तुलना में लगभग आधी है, इसलिए ये कम मात्रा में ये पाए जाते हैं। साथ में गुआन, गुआनिन और साइटोसिन इनका जो कंटेंट है ये भी 23 से 46% यहाँ पर पाए जाते हैं और ये बैक्टीरियल सेल की तुलना में कम है।
इसके अलावा इन सम स्पीसीज जैसे Mycoplasma gallisepticum some polar bodies produce, यहाँ पर कुछ आउटर स्ट्रक्चर्स भी इसमें प्रोड्यूस होती हैं जो सेल का, नई सेल का निर्माण करने में काम आती हैं। ये कुछ स्पीसीज में ही बनती हैं, सारी स्पीसीज में नहीं बनती। इनको ब्लेब कहा जाता है। These are called bleb and are considered to be the site of enzymatic activities and attachment during infection. जब ये इन्फेक्ट करते हैं या एंजाइमेटिक एक्टिविटीज होती हैं तो वहां पर ये जो आ, कुछ ब्लेब लाइक बॉडीज बनती हैं ये इसको हेल्प करती हैं। ये स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं Micoplasma की। Micoplasma में सबसे ऊपर आपको लाइपोप्रोटीन की मेम्ब्रेन नजर आ रही है, यूनिट मेम्ब्रेन जो ट्राइलेयर्ड है। इसके अंदर आपको आरएनए भी दिख रहा है, डीएनए नजर आ रहा है, सॉल्युबल प्रोटीन्स भी हैं, राइबोसोम्स हैं और मेटाबोलाइट्स। ये कुछ स्पष्ट जो पदार्थ इसमें पाए जाते हैं वो डायग्राम में आप देख सकते हैं। इसके बाद फिर बात करते हैं इसकी सेल शेप की। तो इसमें जैसे आकार इसका अलग होता है वैसे आकृति भी इसकी अलग-अलग पाई जाती है। हालांकि पहले जो कैरेक्टरिस्टिक्स देखे थे वहां पर हमने इसको आपके साथ डिस्कस किया था। तो इसकी आकृति कई प्रकार की हो सकती है। ये स्फेरिकल हो सकता है, पॉलीमॉर्फिक, इरेगुलर फिलामेंटस हो सकता है, तो ब्रांच अनब्रांच फिलामेंट किसी भी प्रकार का हो सकता है। तो इस प्रकार इसकी जो शेप है वो वेरी करती है, अर्थात कोई निश्चित शेप नहीं होती, अलग-अलग शेप हो सकती है। अब बात करते हैं इसमें रिप्रोडक्शन प्रोसेस की। रिप्रोडक्शन प्रोसेस में मैं स्टार्टिंग में आपको बता दिया था कि इसमें स्पोर्स नहीं बनते। स्पोर्स नहीं बनते इसका मतलब इसमें एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों ही प्रकार के जो रिप्रोडक्शन है वो नहीं हो पाते। फिर इसमें बेसिकली जो रिप्रोडक्शन होता है वो बडिंग या बाइनरी फिजन, इन दोनों के द्वारा होता है। बडिंग और बाइनरी फिजन दो बहुत कॉमन मेथड्स हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के। बडिंग में आप जानते हैं कि सेल के ऊपर छोटी-छोटी अतिवृद्धि आउटग्रोथ उत्पन्न होती हैं, वो सीरीज में भी हो सकती हैं और सिंगल भी हो सकती है। और ये जो आउटग्रोथ बनती हैं वो, आ, जो मेन सेल है उससे अलग होकर एक नई सेल को प्रोड्यूस करती हैं। इसी प्रकार से जो बाइनरी फिजन होता है, बाइनरी फिजन में जो सेल है वो माइटोटिकली डिवाइड होकर दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। इसको बाइनरी फिजन कहते हैं, जो कॉमन प्रोसेस है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की। तो यहाँ पर बडिंग के द्वारा या बाइनरी फिजन के द्वारा रिप्रोडक्शन संपन्न होता है। इसके अलावा एक और प्रोसेस होती है जिसको कहते हैं रिप्रोडक्शन थ्रू प्राइमरी बॉडीज। आमतौर पर जो Micoplasma होता है उसके सरफेस पर साइट सेल मेम्ब्रेन के बाहर की तरफ छोटी-छोटी आउटग्रोथ्स बनती हैं जो एक के बाद एक बनती चली जाती हैं, साथ में उनके आकार और आकृति में भी परिवर्तन होता जाता है। पहले जो फर्स्ट बनती है उसको प्राइमरी कहते हैं, फिर उसके आकार में वृद्धि हो जाती है उसको सेकेंडरी, फिर टर्सरी, इस प्रकार से ये प्राइमरी बॉडीज बनती जाती हैं जिनका साइज 330 से 450 एनएम तक हो सकता है। और ये जो प्राइमरी बॉडीज या सेकेंडरी टर्सरी बॉडीज जो बनती हैं ये जब अलग होती हैं मेन सेल से तो इनसे नए Micoplasma का जन्म होता है। इस प्रकार से Micoplasma में बडिंग के द्वारा, बाइनरी फिजन के द्वारा, ये, ये जो प्राइमरी बॉडीज बनती हैं इनके द्वारा रिप्रोडक्शन क्रिया संपन्न होती है। ये यहाँ पर जो प्राइमरी बॉडीज हैं उनका बनना इस डायग्राम में आप देख पा रहे हैं। इसके अलावा अगले पॉइंट में आप देख रहे हैं कि इसका संचरण किस प्रकार से होता है, Micoplasma एक होस्ट से दूसरे होस्ट तक किस प्रकार से जाता है। तो अलग-अलग प्रकार से ये जा सकता है। Micoplasma लाइक ऑर्गेनिज्म जिसको एमएलओज कहा जाता है या फाइटोप्लाज्मा कहा जाता है, usually present in phloem in the host plant. ये अभी आपको बताया था पिछले पॉइंट में हमने कि ये जो रोगकारी पादप होते हैं उनके फ्लोएम टिश्यू में पाया जाता है और वहां से ये एक विशेष प्रकार के कीट द्वारा एक होस्ट से दूसरे होस्ट में जाता है जिसे लीफ हॉपर्स कहा जाता है। तो आमतौर पर Micoplasma का ट्रांसमिशन होता है वो लीफ हॉपर्स के द्वारा होता है, लेकिन इसके अलावा भी इसका जो ट्रांसमिशन हो सकता है वो कुछ और भी ऐसे जीव हैं जिनके द्वारा हो सकता है, जिसमें बता रखा है tree hoppers, plant hoppers, psyllids, aphids, miles, इस प्रकार के और भी कुछ कीट हैं जिनके द्वारा Micoplasma का एक होस्ट से दूसरे होस्ट में संचरण हो सकता है। आमतौर पर यह भी देखा गया है कि जो वेक्टर, वेक्टर से मतलब वो जीव जो इसको संचरित करने वाला है, जो जीव इसको एक होस्ट से दूसरे होस्ट में ले जाने वाला है, उसमें जाने के बाद पहले ये अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं। ऐसा नहीं है कि जो वेक्टर होता है वो अपने पर आने के जस्ट बाद इसको दूसरे होस्ट में ट्रांसफर कर दे, ऐसा नहीं हो पाता है। आमतौर पर इसमें एक टाइम लगता है, जिस वेक्टर में पहले ये पहुंचता है उसमें एक इंक्यूबेशन पीरियड होता है 10 टू 45 डेज का, एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पर। वहां उस इंक्यूबेशन पीरियड के बाद ही ये दूसरे जीव को संचित कर पाते हैं, ये दूसरे जीव में इस Micoplasma को पहुंचा पाते हैं जो वेक्टर होते हैं। इस प्रकार से डिफरेंट वेक्टर्स के द्वारा Micoplasma का एक जीव से दूसरे जीव में या एक होस्ट से दूसरे होस्ट में ट्रांसमिशन होता है। अगर सिंगल क्वेश्चन की बात करें, अगर वन वर्ड में इसका पूछें कि इसका संचरण किसके द्वारा होता है, तो आप बताएंगे लीफ हॉपर्स के द्वारा।
इसके बाद डिजीज कॉज्ड बाय Micoplasma, कौन-कौन से ऐसे डिजीज हैं जो Micoplasma के द्वारा होते हैं। तो स्टार्टिंग में हमने आपको बताया था कि Micoplasma के द्वारा प्लांट्स में भी डिजीज होते हैं, एनिमल्स जो अदर एनिमल्स हैं उनमें भी होते हैं और मनुष्य में भी डिजीज होते हैं। तो प्लांट्स में इसके द्वारा कौन-कौन से डिजीज होते हैं उनके कुछ नाम आपके स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं, जैसे little leaf of brinjal, bunchy top of papaya, big buds of tomato, witches brooms of legumes, yellow dwarf of tobacco, strip disease of sugarcane, clover dwarf, cotton wire sense. ये कुछ ऐसे, अ, डिजीज हैं जो प्लांट्स में Micoplasma के द्वारा होते हैं। मनुष्य में भी इसके द्वारा कुछ डिजीज होते हैं, जिसमें पहला है पीएपी, अभी आपको पहले नाम बताया था प्राइमरी एटिपिकल निमोनिया। इसके अलावा एक और दूसरा डिजीज यहां बता रखा है आपको, इन्फ्लेमेशन ऑफ जेनाइटल्स, जननांगों में सूजन आ जाती है, इन्फ्लेमेशन ऑफ जेनाइटल्स, वो भी Micoplasma के द्वारा होता है। और जिन Micoplasma की स्पीसीज द्वारा होता है उनके नाम आपकी स्क्रीन पर हैं कि किससे पीएपी होता है और किससे इन्फ्लेमेशन ऑफ जेनाइटल्स। यहाँ पर, अ, होमिनिस एक जाति दे रख-, दे रखी है, वो इससे सिर्फ इन्फ्लेमेशन ही नहीं, प्लूरोनिमोनिया और, और एक दो डिजीज भी यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसके अलावा एक और भी प्रमुख, अ, समस्या जो मनुष्यों में इसके द्वारा कॉज की जाती है वो है इनफर्टिलिटी। ये व्यक्ति की फर्टिलिटी को भी समाप्त कर सकते हैं और ऐसी भी Micoplasma की कुछ जातियां हैं। Micoplasma फर्मेंटेंट्स एक Micoplasma की स्पीसीज है, Micoplasma फर्मेंटेंट्स, ये मनुष्य में इनफर्टिलिटी कॉज करती है, अर्थात उसकी जनन क्षमता को ही खत्म कर देती है। तो ये कुछ डिजीज हुए जो Micoplasma के द्वारा ह्यूमन बीइंग्स में कॉज होते हैं। यहाँ पर आपको इन तीनों के नाम भी ध्यान रखने हैं और कौन सी Micoplasma की स्पीसीज है जिससे डिजीज कॉज होते हैं ये भी ध्यान रखना है। ये objective questions frequently competitive exams में पूछे जाते हैं। इसके अलावा अदर एनिमल्स जो हैं उनमें भी Micoplasma के द्वारा कई प्रकार के डिजीज होते हैं, जैसे एक बता रखा है एगलेक्सिया, Micoplasma एगलेक्सिया, ये एक जाति है जो कॉज करती है agalactia of goats and sheep, goats और शिप्स में ये रोग पैदा करती है। Micoplasma माइकोइड्स एक और जाति है Micoplasma की जो प्लूरोनिमोनिया ऑफ कैटल्स, मवेशियों में निमोनिया का रोग उत्पन्न करती है। इसके अलावा एक और भी जो रोग है जैसे मनुष्य में होता था इन्फ्लेमेशन ऑफ जेनाइटल्स, ये भी कैटल्स में या अदर एनिमल्स में Micoplasma के द्वारा फैलाया जाता है। तो Micoplasma ना केवल प्लांट्स में बल्कि एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग्स में भी डिफरेंट टाइप के डिजीज कॉज करता है। इस प्रकार से यहाँ पर इस वीडियो में हमने ओवरऑल लगभग Micoplasma की पूरे लाइफ साइकिल को डिस्कस किया है। आप इस वीडियो के वापस से एक एक पॉइंट का अध्ययन करें तो आप इसको ठीक से समझ भी पाएंगे। इसमें कई सारे ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं जो फ्रीक्वेंटली कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आप इस वीडियो को देखने के बाद उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को अपनी कॉपी में नोट करें और उनको एक बार खुद से पढ़ने का प्रयास करें, आपको उससे निश्चित रूप से लाभ होगा। Thank you.